होप एनेशिया हास्पिटल पे जो बिवाद हुआ उसमें मानिय सांसद कमलेश पासवान के उपर भी एफाई दर्श करा गया है उसमें आपके क्या प्रत करिया थे शही आपने सवाल किया होप एनेशिया 22 जून की घटना में जहां तक मेरी जनकारी है इसके पुर में कि नियम के अंरूप कार किया गया हो और बोर्ट के सत्सका जुन्य सदसों की चैन के अधार पर पुरूरुप से वो हस्पिटल को आम मरीश के हितों में द्यान में रखते हुए संचालित किया जा रहा था इसी बीच जो 22 तारीक की घटना है मैं कहीं से ये नहीं कर रहा हूँ कि विजए पांडे जी उसमें डारीक्टर नहीं है लेकिन एक बोड की जो मर्यादा है उस मर्यादा के तहत उनको उस हस्पिटल में अपनी घुनका सुनिशित कराना चाहिए ना तो किसी एक दंगा के रूप में दंगाई के रूप में वहा के अन्रशाथी के द्वारा खुले तोर से बाहर एक दंगा के रूप में किया जा रहा था उसी बीच जो बासकों के सस्वी लगतार तीन बार शांसत आम जन्ता के द्वारा चुने हुए निवाचित उस बोर्ड के अंतरकत वह एक सदस्ट निवाचित हैं उस हैसिय से उन्हो पब्लिक को और आप किसी भी मरीज को कोई दिक्कत हो कहने के लिए गया कि आप लोग बाहर ना कोई विवाद करें अंदर बैठ करके बोर्ड के हैसिये से आपसमें बैठ करके उसको समझा जाए उनकी मंसा जो विपच्छी है सिरी पांडे जी उनकी असपष्ट मंसा दिख विवाद करने का रूप लेना था उन्होंने सीधे सीधे भाच्वा के शांसत को ललकारते हुए शिर्फ उनको ही अब सब्दों की बात नहीं किये गया पूर्य उनकी जात समधाई के प्रति उनके त्वारा एक अब सब्द कहा गया जो जात सूचक के तहत मुकत्मा फुलिस प्रशाशन ने दर्श किया प्रंत मैं वहां पर निंदा जरूप करना चाहूं मैं अपकी प्रशाशन का जिस दिन की घटना है उसी दिन से वीडियो वाइरल था अगर यह पूर्ड रूप से साच था फिर भी तदकाली के तरहीर देने के बाद क्यों नह साच नहीं था और साच ना होने के बावजूत एक गंभीर धाराओं में जो लगतार इस तीन बार शांसद रहाओ एक बिधायक रहा हो और जिसका परिवार आस नहीं पूरा पुर्वी तरप्रदेश के रूप में गाना जाता है कि आम जनता की सेवा करते करते उनकी पिदा पांसी जार रुपे रूट और एक सुने की चैन छिनेती का गंभीर धाराओं में दर्श कराना मुझे नहीं लगता कि कहीं से यह सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि यह अगर इस तरह से जिलाप्रशाशन के द्वारा गलत कार किये गये हैं गलत धाराओं में दर्श किये गये तो उस मुकद्वें को तद्काल वापस लेना चाहिए मैं सिर्फ ब्लाग पर्मुक के हैंशे से बात नहीं कर रहा हूं वह ज मैं मांग करता हूं